हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 5 August 2022 और the Hindu news and editorial analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे केरला के बारे में। केरल में इस टाइम पे बड़ी क्वांटिटी में एक तरीके से बारिश हुई, रेनफॉल हुई, और जिसकी वजह से 2018 में जो केरला के अंदर फ्लड आई थी उसी तरह की सिचुएशन क्रिएट हो रही है। इसके अलावा इसके बाद सरकार की तरफ से कुछ स्टेप लिए गए कि लोगों को वहाँ से विड्रॉ करना शुरू किया गया, सेफ लोकेशन पर भेजना शुरू किया गया, इनके अलावा उनको शिफ्ट किया गया। लेकिन इन सब के बीच में भी कुछ लोगों की कैजुअलिटीज़ हुई है। आ, इस पूरी न्यूज़ में जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट वो है climate change, weather pattern, monsoon का पैटर्न जो चेंज हो रहा है। आप पिछले कई दिनों से देखेंगे या फील भी करेंगे अपने आप में, जैसे राजस्थान के कुछ एरियाज़ के अंदर फ्लड होना, हरियाणा जो ये ऐसे स्टेट है जहाँ पर फ्लड बहुत कम देखने को मिलती है, यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा एकदम से होना, फ्लड का मतलब है एकदम से ऐसी क्वांटिटी की बारिश हो जाना जिसमें पानी प्रोसेस नहीं कर पाता, राइट। इसके अलावा बारिश के लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है लो प्रेशर सिस्टम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बे ऑफ बंगाल में लो प्रेशर जोन जो है वो कहीं ना कहीं क्रिएट हो रहा है, जिसकी वजह से एक इंटेंसिटी जो है रेन की वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रही है। जिस 2018 में भी ऐसी ही एक तरीके से फ्लड देखने को मिली। केरला भारत का एक ऐसा राज्य है जो सबसे सबसे ज़्यादा सेंसिटिव है इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से, इसलिए काफ़ी डिबेट होती है। इस राज्य के सामने दोहरी प्रॉब्लम है। पहली एक तो पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, सेकंड प्रॉब्लम है बहुत सारा हिली एरिया था, और थर्ड इंपॉर्टेंट अगर आप डेवलपमेंट को इको सेंसिटिव जोन से कनेक्ट करेंगे तो डेवलपमेंट ही नहीं हो पाएगा। तो इन सब के बीच में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो डिबेट होती है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ जैसे एक रिवर है चलाकुड़ी करके, यहाँ से पानी एक तरीके से पर्टिकुलर एरियाज़ के अंदर कुछ डिस्ट्रिक्ट में जैसे थ्रीसूर और एर्नाकुलम इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर पानी भर रहा है, तो वहाँ से लोगों को एवैक्यूएट किया जा रहा है। तमिलनाडु से कुछ फ्लड्स एक तरीके से पानी इनफ्लो हो रहा है, तो उसको रोकने के लिए खासकर मुल्ला पेरियार डैम, हालांकि ये डैम बेसिकली केरला में है लेकिन इसको कंट्रोल करता है तमिलनाडु। ये बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि ऐसे बहुत ही कम राज्य होंगे जो दूसरे राज्य के अंदर डैम को कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी रिवर है जिसमें ये बताया गया कि पानी की जो क्वांटिटी है वो इंक्रीज़ हो रही है, जिसमें मीना बहुत सारे यहाँ पर मेंशन है, मीनाचिल, पंपा, बहुत सारी रिवर आपको देखने को मिलेगी। अब बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, जब हम बात कर रहे हैं इंपॉर्टेंट रिवर के बारे में या इम्पोर्टेंट मानसून को लेकर हम जब डिबेट कर रहे हैं, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है साउथ की जिसका नाम है कावेरी। कावेरी रिवर को लेकर काफ़ी डिस्प्यूट भी रहता है कई बार कर्नाटका या फिर अगर आप देखेंगे तमिलनाडु के बीच में।
आपको नीचे कमेंट करना कि कावेरी रिवर अगर हम बात करें उसके राइट हैंड साइड से या लेफ्ट हैंड साइड से उसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज कौन सी। मान लेते हैं एग्जांपल के लिए, जैसे ये जो एक डायरेक्शन है साउथ की तरफ, ये कावेरी रिवर है, लेफ्ट हैंड साइड कौन सा होगा ये वाला, और राइट हैंड साइड होगा ये वाला इसका, ठीक है। तो आपको नीचे कमेंट करना है, उसको सर्च करना है कावेरी रिवर, उसकी left and right hand side से ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी होगी, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद रिसेंट में नैन्सी पेलोसी वाला जो कि इशू है, या ताइवान के अंदर जो यूनाइटेड स्टेट की स्पीकर है वो गई, उसकी विजिट के बाद चाइना क्या कर रहा है, चाइना पूरी दुनिया को एक मैसेज कन्वे करने की कोशिश कर रहा है कि अगर कोई भी one China policy, one China policy का सिंपल सा मतलब है कि ताइवान, हांगकांग ये सारे हमारे हैं, और कोई भी कंट्री मेनलैंड चाइना यानी बीजिंग, आप पर्टिकुलर मानिए बीजिंग जब भी वर्ड यूज़ होगा तो मेनलैंड चाइना की बात की जा रही है, उसके अलावा किसी भी जो टेरिटरी है, ताइवान ये बोलता है कि हम इंडिपेंडेंट एक सोवरेन कंट्री है, लेकिन चाइना ये बोलता है कि सारा का सारा पार्ट हमारा है। अगर कोई कंट्री ऐसा करती है कि भाई चाइना से रिलेशन नहीं एस्टेब्लिशमेंट करना या डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं बनाना, ताइवान से डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में चाइना के उनके साथ रिलेशन नहीं होंगे। ऐसा बहुत ही कम कंट्री है दुनिया में जिनके साथ ताइवान के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन है, लेकिन चाइना के साथ नहीं है। जिनमें से एक कंट्री काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में पिछले साल रही थी, वो थी लिथुआनिया, यूरोप की बहुत ही छोटी सी कंट्री है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने अब कोशिश क्या की है, मैं आपको बहुत सिंपल टर्म्स में बताता हूँ। इन्होंने अब ये कोशिश क्या कर रहे हैं, जैसे ताइवान के चारों तरफ इन्होंने ड्रिल करना शुरू किया, पूरी दुनिया को मैसेज कन्वे किया कि भाई देखो अगर हमारे इस एरिया को अंदर कोई भी कंट्री डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगी तो ये कहीं ना कहीं हम लोग इसका विरोध करेंगे। और इसका प्रोटेस्ट करने का इनका जो तरीका है वो ड्रिल करना, इवन जी सेवन जो डेवलप्ड कंट्रीज़ का एक ग्रुप है उन्होंने एक, एक तरीके से समर्थन किया कि हम लोग डेवलपिंग जो यूएस की स्पीकर का जो स्टैंड है हम उसको इंडिकेट करते हैं। बेसिकली चाइना जो सबसे ज़्यादा एक वर्ड से चिढ़ता वो है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी के बारे में अगर यहाँ पर चीज़ें हुई तो इसका इम्पैक्ट चाइना के ऊपर पड़ेगा और इसका इम्पैक्ट पड़ेगा शी जिनपिंग की पर्सनल एक तरीके से इंटेंशन पर भी, क्योंकि शी जिनपिंग थर्ड टर्म के लिए अपने आप को आगे कर रहे हैं तो उस कॉन्टेक्स्ट में उनके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। चाइना की तरफ से स्टेटमेंट आई कि जी सेवन कंट्री हमें उन्नीस सौ वाली कंट्री यानी एक सौ बीस साल पहले जो आपने बुली किया था चाइना के लोगों को या हमारे ऊपर कब्जा किया था, वो चीज़ें अब होने वाली नहीं है, हम एक तरीके से बिल्कुल मॉडर्न कंट्री है। इसके अलावा यहाँ की ईस्टर्न थिएटर कमांड ने जो अलग-अलग थिएटर कमांड उन्होंने कहीं ना कहीं इंडिकेट किया, हाइपरसोनिक मिसाइल के थ्रू जो है वो कहीं ना कहीं एक यहाँ पर ड्रिल करेगी। कई बार मिसाइल की कैटेगरी को डिवाइड किया जाता है, आप देखेंगे ये जो वर्ड यूज़ किया जाता है, है ना, सब सोनिक हो गया, सुपर सोनिक हो गया, हाइपरसोनिक हो गया। ये बेसिकली होती क्या है, ये बेसिकली मिसाइल की स्पीड के बेसिस पर बोला जाता है। जनरली मिसाइल को साउंड के कंपेयर में जो स्पीड होती है उसको मैक में काउंट किया जाता है, और अगर कोई वन मैक से नीचे तो वो सब सोनिक है। आप इसको ऑब्जर्व करेंगे कि एक से नीचे जाएगा तो सब सोनिक होगा, वन टू फाइव माना जाता है इसमें कि ये सुपर सोनिक है। अगर इससे ऊपर स्पीड कोई भी मिसाइल गेन करती तो वो सुपरसोनिक मिसाइल की कैटेगरी में आती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको एक ऑब्जर्व करनी जो इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर टेन पे एडिटोरियल पार्ट के बारे में। एडिटोरियल एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो डायरेक्शन देता है किसी भी पर्टिकुलर जो Current affairs के टॉपिक जो इस टाइम पे न्यूज़ में उसको लेकर। तो इसमें तीन आर्टिकल दिए गए हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एक आर्टिकल आप लोगों के लिए सेल्फ स्टडी के रूप में आपको मिलेगा। रीज़न क्या है कि वो आर्टिकल वो न्यूज़ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आपको एक अंडरस्टैंडिंग के लिए वो आर्टिकल पढ़ना है। ये दो आर्टिकल बहुत छोटे छोटे आर्टिकल है। इसके बाद जो मेन आर्टिकल है जम्मू एंड कश्मीर को लेकर डेमोक्रेसी के बारे में, इस आर्टिकल के बारे में बात करेंगे। स्पेशली स्टार्ट करने से पहले ज़रूर बात करेंगे। सबसे पहले एक डिबेट जो हो रही है उसको लेकर फिर से डिस्कस किया जा रहा है फ्री बाइज को लेकर। फ्री बाइज का मतलब जो मुफ्त मुफ्त में चीज़ें अनाउंसमेंट की जाती है पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा, क्या इसको लेकर कानून बनाने की जब हम बात करते हैं या कोई अगर कानून बनना है तो ये पार्लियामेंट के थ्रू बनना चाहिए। कई बार मुझे लगता है कि द हिंदू में जो एडिटोरियल आते हैं थोड़ा सा बायसनेस होती है। एक होता है क्रिटिकल एनालिसिस, आप सरकार को क्रिटिसिज्म करिए, सरकार की पॉलिसीज़ को क्रिटिसिज्म भी करिए, एक अपडेट भी दीजिए कि आपको ऐसे इसको इम्प्रूवमेंट करनी है। लेकिन आप वन साइडेड अगर क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, कोई एक ऐसा ऐसा हो ही नहीं सकता कि सरकार जो कर रही है उसमें एक भी अच्छी चीज़ नहीं होगी। मान लेते द, दस चीज़ें कर, दस में से आठ चीज़ें ख़राब हो सकती है, दो चीज़ें सही होंगी, इस तरह की पॉसिबिलिटी भी आपको रखनी पड़ेगी। एज ए ब्यूरोक्रेट हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फ्री वाइज को लेकर, जो रिसेंट में काफ़ी ज़्यादा डिबेट हुई है और हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने जो पिटिशन फाइल करी गई सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसके बाद ये बताया गया, पहली बात तो भाई सुप्रीम कोर्ट कोई डायरेक्शन इशू नहीं कर रहा है, गाइडलाइंस इशू नहीं कर रहा है, लेकिन जो मल्टीपल स्टेक होल्डर जैसे नीति आयोग है, फाइनेंस कमीशन है, लॉ कमीशन है, RBI है और जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज है, ये कहीं ना कहीं इनको इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि आप अपना स्टैंड इसके बारे में क्लियर करें, आप बताइए कि आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है। इसके अलावा यहाँ पर ये भी बताया सुप्रीम कोर्ट ने कि जो डिबेट के बारे में जब हम बात करते हैं तो पार्लियामेंट में इन पॉलिटिकल पार्टी डिबेट करेंगे नहीं करेंगे, इसको लेकर भी उनको डाउट है, क्योंकि लगभग सभी पॉलिटिकल पार्टी कहीं ना कहीं एक प्रोमिस करती है। इसके अलावा एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो एक प्रपोजल था कि मॉडल मैनिफेस्टो हो, उसमें भी बहुत ज़्यादा सहमत सुप्रीम कोर्ट नहीं हुआ। एक जजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे सिनेरियो में। 2013 में एक Subramaniam Balaji versus government of Tamil Nadu case में सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली उस टाइम पे हुआ क्या, तमिलनाडु सरकार ने महिलाओं को टीवी एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किए थे, कंज्यूमर गुड्स जो है डिस्ट्रीब्यूट किए थे, और सरकार ने बोला था कि ये जो चीज़ें हम कर रहे हैं ये directive principle of state policy यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो पार्ट फोर है उसके अंडर हम कर रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है, ये चीज़ें सही है। इसके अलावा अगर कोई आप अप्रोप्रिएशन से करते हैं या लेजिस्लेचर की सहमति से करते हैं तो ये इलीगल नहीं है, ये चीज़ें ये भी इंडिकेट किया गया और इनको करप्ट प्रैक्टिस के अंदर इंडिकेट नहीं किया जाएगा as per the election commission of India की गाइडलाइंस। इसके अलावा election commission of India model code of conduct release करता है, जिसका मेन इंटेंशन होता है कि इलेक्शन की प्योरिटी को हम इंडिकेट करें। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का मेन इंटेंशन ही यही है कि हम लोग जो एक तरीके से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, आदर्श आचार संहिता, उसके थ्रू इलेक्शन में बायसनेस नहीं होना चाहिए, हर व्यक्ति अपने एक, एक तरीके से करप्ट प्रैक्टिसेस को फॉलो नहीं किया जाना चाहिए। और यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर डिबेट है कि definitely fiscal responsibility, fiscal prudence ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और फ्री वाइज को लेकर एक डिबेट होनी चाहिए। और इन्होंने सजेशन दिया कि पार्लियामेंट में जो के थ्रू जो है वो डिबेट होनी चाहिए, इसके बारे में जानकारी दी। इसके बाद 5G स्पेक्ट्रम को लेकर या 5G टेक्नोलॉजी को लेकर लगातार डिस्कशन हो रहा है। हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ी है कि अप्रोक्सीमेटली eighty eight thousand sorry one point five lakh crore रुपए का एक तरीके से एस्टिमेशन स्पेक्ट्रम सेल हुई है 5G को लेकर। और ये भी जहाँ पर बताया गया कि रिलायंस जियो ने सबसे ज़्यादा, इसके बाद एयरटेल, वी आई और सबसे कम जो अडानी ने जो है अपना स्पेक्ट्रम ऑक्शन में पार्टिसिपेशन किया। इसके बाद अगर आप देखेंगे इसमें जो मेन ये चीज़ कहना चाहता है कि ठीक है, सरकार ने एक तरीके से स्पेक्ट्रम को लेकर, 5G टेक्नोलॉजी को लेकर स्टेप लिया और एक तरीके से उसमें स्पेक्ट्रम ऑक्शन भी हुआ, एक अच्छा सिग्नल इंडिकेट करता है। और इसके बाद क्योंकि हमें ये आइडिया भी होना चाहिए कि 5G स्पेक्ट्रम को हम लॉन्च कर रहे हैं अर्बन एरियाज़ के अंदर, सिग्नल पेनेट्रेशन करेंगे या एक तरीके से अर्बन एरिया के अंदर, क्योंकि 5G टेक्नोलॉजी ऐसा तो है नहीं कि एक दिन में पूरे इंडिया में लॉन्च लॉन्च हो जाएगी, धीरे धीरे स्टेप वाइज ये इंडिकेट होगी। हमें इंश्योर करना है कि रूरल कनेक्टिविटी को भी आगे बढ़ाना है। इसके बाद हमें ये इंडिकेट करना है कि जो सरकार को रेवेन्यू जनरेट होगा एक तरीके से टेलीकॉम से या फिर स्पेक्ट्रम ऑक्शन के थ्रू, ये बेनिफिट करे पब्लिक को, खासकर रिमोट एरियाज़ में, जैसे माउंटेन एरिया है, हिली एरियाज है, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया है, वहाँ पर अगर कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है तो उसको इंक्रीज़ करने में हेल्प करे। जैसे जम्मू एंड कश्मीर में फोर जी को लेकर कई बार डिबेट होती है, तो इंटरनेट भी एक फंडामेंटल राइट की कैटेगरी के अंदर आता है। Right to internet is also a fundamental right, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके बाद ये वाला जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल को शुरू करने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट बात आपसे शुरू शेयर करना चाहता हूँ। देखो, द हिंदू में या किसी भी एडिटोरियल में आप ये मान के चलिए कि एडिटोरियल जो होता है एक व्यक्ति का ओपिनियन है, ठीक। अगर मैं लिख रहा हूँ मेरा एक ओपिनियन होगा, ये राइट साइड भी हो सकता है। जैसे क्या होता है, यहाँ पर इन्होंने जो आर्टिकल लिखा है इसमें जम्मू एंड कश्मीर में जो आर्टिकल 370 को स्क्रैप किया गया था या 35 को स्क्रैप किया गया था, उसके बाद केवल नेगेटिव साइड्स को ही ऑब्जर्व किया कि भाई इसमें ये ये चीज़ें ख़राब हुई है, ठीक। अब मान लेते हैं आप डायरेक्ट ये आंसर लिखते हैं, आप पॉलिटिकली एक तरीके से सरकार के समर्थन या उसके विरोध में हो सकते हैं, that is your personal opinion, but आपको अगर आप आंसर लिखेंगे बायसनेस के थ्रू कि भाई ये कर ये कर दिया तो ये गलत कर दिया, तो फिर वो एक तरीके से जो बैलेंस व्यू नहीं आएगा और ये नेगेटिव होगा आपके लिए। बाकी आप इसको कैसे पढ़ते हैं, कैसे ऑब्जर्व करते हैं, एज इट इज़ मैं आपको ब्रीफ में बताऊंगा कि इन्होंने इस आर्टिकल के अंदर क्या मेंशन किया और आप अपने अकॉर्डिंग जो है इसको आंसर में इंडिकेट करेंगे। मुझे पर्सनली कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि एडिटोरियल का मकसद ही होता है कि एक ओपिनियन बिल्ड, ओपिनियन आपका बने। सबसे पहले ये बताया गया कि जम्मू एंड कश्मीर में डेमोक्रेसी काफ़ी समय से वेट कर रही है। आर्टिकल 370 को हटाया गया था और इसके बाद 35 ए को भी उसमें हटाया गया और जम्मू एंड कश्मीर को दो यूनियन टेरिटरी में डिवाइड किया गया था, जिसको बोल सकते हैं बाइफर्केशन किया गया, और जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख दो अलग अलग यूटी बनाए गए। इसके बाद यहाँ पर जो मेन बताया गया कि 5000 पॉलिटिकल लीडर जेल में, एक्टिविस्ट है, मीडिया पर्सन है, और एक गोल को अचीव करने के लिए। इसके बाद ड्रैकेनियन एक्शन एक वर्ड, जैसे इनके वर्ड्स को आप देखेंगे ये लगता है कई बार कि बहुत ज़्यादा हरेस है, बैलेंस नहीं है बिल्कुल भी। ड्रैकेनियन का मतलब बहुत ज़्यादा हरेस टाइप लिए गए हैं। 5 अगस्त 2019 के बाद बहुत सारे लोगों को जेल में डाल दिया गया, ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन कर दिया गया। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर लगातार प्रेसिडेंट रूल के अंदर है, लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन नहीं हो रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूल में है। 2019 में जो प्रॉमिस किया गया था कि इंडियन इकोनॉमी में एक तरीके के साथ हम इंटीग्रेट करेंगे, कश्मीरी पंडित का जो इशू वो सॉर्ट आउट हो जाएगा, लेकिन इसके बाद यहाँ पर बताया गया as per home ministry figure ये इंडिकेट करता है 2019 और 2021 में के बीच में 2014 से लेकर 2019 तक जितनी डेथ हुई थी उसके कंपेयर में एक तरीके से डेथ कहीं ना कहीं ज़्यादा हुई है। इवन यहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल के डेथ के बारे में हम बात करते हैं, सिक्योरिटी पर्सनल के ऊपर अटैक की जब हम बात करते हैं तो वो भी इंक्रीज हुई है। और इसी तरीके से कश्मीरी पंडित को जो टारगेट किया जाता है, इस, इसके अलावा इलेक्टेड ऑफिशियल जो होते हैं लोकल गवर्नमेंट, पंच और सरपंच, ये और जम्मू एंड कश्मीर पुलिस के जो ऑफिसर हैं या एक तरीके से जम्मू एंड कश्मीर पुलिस में जो सर्विस दे रहे हैं उन पर भी अटैक किया गया। इनके अलावा जो एक नई तरह का मिलिटेंसी आई है वो है फेसलेस मिलिटेंसी। और आ, कई बार ये इंडिकेट करते हैं कि इन्होंने रिपोर्ट के बारे में मेंशन किया कि साउथ एशिया टेररिज्म पोर्टल के थ्रू ये बताया गया कि 1990 वाली जो चीज़ें इंसर्जेंसी है वो अभी भी देखने को मिलती है। और 2019 से 2021 के बीच में अप्रोक्सीमेटली 537 जो है कश्मीरी यूथ ने इंसर्जेंट्स के रूप में ज्वाइन किया। इसके अलावा यूनियन होम मिनिस्ट्री डिस्ट्रस्ट करती है लोकल पुलिस को, कई बार उनको फ्रंट लाइन में पुट करती है। और इसके बाद जो की सोर्स, क्योंकि लोकल पुलिस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इंटेलिजेंस के रूप में, इकोनॉमी कहीं ना कहीं कोलैप्स कर गई है लॉकडाउन की वजह से। उसके बाद अगर हम बात करते हैं नीति आयोग की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन अभी इसमें इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है। टूरिज़्म ज़रूर इंक्रीज़ हुआ है, लेकिन अभी भी बड़ी संख्या में जो एक तरीके से यहाँ पर फ्रूट सेलर है, मैन्युफैक्चरिंग है, कारपेट है, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ है, लोकल सप्लायर है, ये कहीं ना कहीं माना जाता है कि इनमें एक जिसको बोलते हैं इनके अंदर, इनके ट्रेड के अंदर, इनके एक तरीके से बिजनेस के अंदर कहीं ना कहीं कमी आई है। ये अगेन रिपीट किया गया, कश्मीरी पंडित पर अटैक जो है वो इंक्रीज़ हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो अभी बहुत सारे और भी इश्यूज, जैसे अगर आप देखेंगे डिलिमिटेशन कमीशन बना, डिलिमिटेशन कमीशन का मतलब होता है बाउंड्री को रीडिज़ाइन करने के लिए जो कमीशन बनाया जाता है, है ना, जिसको परिसीमन आयोग भी बोला जाता है। इसमें जो एक सजेशन दी गई है तो उसको इंडिकेट किया गया कि हिंदू मुस्लिम मेजोरिटी के बेसिस पर ये इन्होंने रीड्रॉ कर दी है, ये एक ऐसा एलिगेशन लगता है। इसके अलावा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद, इनकी प्रेजेंस यहाँ पर इंक्रीज़ हुई है। और अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह जी जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, उनकी जो पॉलिसी थी उसके ठीक अपोजिट पॉलिसीज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि अब सरकार सत्ता में है तो इन्होंने लास्ट में सजेशन दिया कि 2019 के अंदर जो कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है उसके अंदर अमेंडमेंट करिए, बदलाव करिए और एक तरीके से प्लान करिए कि एक डेमोक्रेसी आए, इलेक्शन हो और ओवरऑल जम्मू एंड कश्मीर में स्टेबिलिटी वहाँ पर हो, इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी वापस आए, इसको लेकर इंडिकेट किया गया। खैर ये आर्टिकल मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको भी देखना है और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं ये आपका अपना इंडिविजुअल ओपिनियन होगा, लेकिन ऐसा कुछ इन्होंने आर्टिकल के अंदर मेंशन किया है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये आर्टिकल अगर आप नहीं भी पढ़ना चाहते, एक आर्टिकल जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो है Is the declining rupee a crisis और एन अपॉर्चुनिटी, यानी जो लगातार इंडियन करेंसी की वैल्यू कम हो रही है, ये क्राइसिस है या अपॉर्चुनिटी है? क्योंकि ये आर्टिकल जो फ्राइडे को आता है, ये आर्टिकल आता है दो पर्सन डिस्कशन करते हैं क्वेश्चन टाइप में, यानी एक आर्टिकल तो नहीं कहूँगा लेकिन एक पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं। तो आप इस इस फ्राइडे वाला जो आर्टिकल है इसको पर्सनल पढ़ें। रीज़न क्या है, एक तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बनेगी, दूसरा आपको आइडिया होगा कि दो व्यक्ति किस तरीके से सोचते हैं किसी इश्यू को लेकर, और लगातार हम करेंसी के एक तरीके से वैल्यू क्यों कम हो रही है उसके बारे में लगातार पढ़ रहे हैं, फॉरेक्स रिजर्व के बारे में हम लगातार डिस्कस कर रहे हैं, इसके अलावा फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट का विड्रॉ होना इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, फेडरल रिजर्व के द्वारा इंटरेस्ट रेट बढ़ाना और यूरोपियन कंट्री, यूरोपियन जो सेंट्रल bank उसके द्वारा इंटरेस्ट रेट बढ़ाना और इन्फ्लेशन के बारे में बात कर रहे हैं, स्टैगफ्लेशन के बारे में बात करें, ये जो टॉपिक है जो न्यूज़ में उनको हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं। तो ये आर्टिकल क्योंकि इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन थे 2022 में अप्रोक्सीमेटली 19 टू 20 क्वेश्चन थे, और 20 क्वेश्चन को का मतलब होता है कि एक वन फिफ्थ, और एक अगर आप वन फिफ्थ का मतलब मानेंगे कि 40 नंबर, और कट ऑफ का अगर आप आइडिया देखेंगे 80, 85 या 90 के आसपास, यानी बहुत बड़ी वैल्यू क्रिएट करता है इकोनॉमिक्स। तो इस पर्सपेक्टिव में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 12 पर। पेज नंबर 12 पे एक टॉपिक डिस्कस किया गया है, हसदियो अरनिया रीजन। बेसिकली ये रीजन छत्तीसगढ़ का एक रीजन है, और हसदियो की अगर हम बात करते हैं ये एक इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी है किसकी, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। ये एक कैचमेंट एरिया है और ये एक तरीके से महानदी रिवर की एक इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी है, है ना। महानदी रिवर जो छत्तीसगढ़ से होते हुए बाद में उड़ीसा में चली जाती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी महिलाएं और बहुत सारे पुरुष भी, और बड़ी क्वांटिटी में महिलाएं, आपको बड़ी संख्या में, क्वांटिटी यूज़ नहीं करूँगा, संख्या में आपको महिलाएं प्रोटेस्ट कर रही है। इसके पीछे क्या वजह है, यहाँ पर यह बताया गया छत्तीसगढ़ लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक यूनानिमसली एक प्राइवेट मेंबर रिजोल्यूशन जो है पास किया। कभी-कभी पार्लियामेंट्री टर्म्स में या एक तरीके से लेजिस्लेटिव असेंबली में जो ये प्राइवेट मेंबर बिल और रेजोल्यूशन के बारे में बात होती है, इसका मतलब क्या होता है। जैसे मैं बात करूं कि प्राइवेट मेंबर बिल, इसका क्या मतलब होगा। प्राइवेट मेंबर बिल का मतलब होता है कि सरकार के मंत्री पद के अलावा किसी के द्वारा कोई बिल प्रेजेंट किया जाएगा तो सारा का सारा आता है प्राइवेट मेंबर के अंदर। ठीक, कोई भी हो सकता है, वो सत्ता दल का भी हो सकता है, अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी का भी हो सकता है। तो यहाँ पर बात किया जा रहा है कि एक एरिया है हसदियो अरनिया, ये कोल फील्ड को लेकर यानी माइनिंग को लेकर जो परमिशन दी गई है, लोग इसी का विरोध कर रहे हैं कि भाई ये तो एरिया इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है, यहाँ पर आप माइनिंग मत करिए। और 2010 में एक नोटिस आया था कि नो गो जोन होगा माइनिंग के लिए, बाद में मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट ने परमिशन दे दी। इसको लेकर क्योंकि जब ऐसा इशू होता है और पॉलिटिक्स ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो राज्य के अंदर जितनी पॉलिटिकल पार्टी है सत्ता दल में या अपोजिशन वो एक दूसरे पर एलिगेशन लगा रहे हैं कि आपने ये सही किया, आपने ये गलत किया। तो ये एक डिबेटेबल टॉपिक है जिसके बारे में डिस्कशन किया गया है। अब हम बात करते हैं जब कोयले के बारे में, तो आपको बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि भारत के अंदर कोयले का जो प्रोडक्शन है अच्छा खासा, लेकिन फिर भी हम लोग इंपोर्ट करते हैं। उसका एक बड़ा रीज़न है कि कोयला की जो क्वालिटी होती है वो हमारे यहाँ बहुत अच्छी नहीं है, है ना, एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, सबसे पहले आपको नीचे कमेंट करना है कि देश में कोल प्रोडक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा किस राज्य के अंदर कोयले का प्रोडक्शन होता है। सेकंड, अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन आप लोगों के लिए, कोयले की या कोल की जो क्वांटिटी के हिसाब से चार कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है और सबसे अच्छा सबसे ख़राब इस तरीके से आपको मेंशन करना है। आपको ये भी मेंशन करना है कि जो सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला होता है ये किस राज्य के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये आपके लिए इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है क्योंकि कोयला, और मैं आपको बता दूं इंपोर्ट जब हम करते हैं उसमें खासकर कोकिंग कोल एक वर्ड यूज़ किया जाता है, वो हम लोग इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं। और 2012-13 के आसपास, I am not sure about this, लेकिन 2011 से 2022 के बीच में सवाल हुआ है और मोस्ट प्रोबेबली 2014 से पहले सवाल हुआ है। कोकिंग कोल को लेकर एक सवाल हुआ है जिसमें इंपोर्ट को लेकर हुआ था। हो सकता है 2014 के बाद भी हो, लेकिन ये श्योर है कि इन पिछले 10 सालों में इस क्वेश्चन जो पूछा गया है इंपॉर्टेंट है, जिसका आंसर आपको ढूंढना और नीचे कमेंट करना है। इसके बाद एक न्यूज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और इंडिया की जो नारी शक्ति एक तरीके से मैरीटाइम मिशन है उसमें न्यू कोर्स एक तरीके से इंडिकेट किया गया। फाइव नेवल ऑफिसर है, उन्होंने मैरीटाइम रिकन्साइसेंस और सर्वेलेंस मिशन जो है वो कहीं ना कहीं कंप्लीट किया है और डोनियर डोर्नियर टू टू एट एयरक्राफ्ट के थ्रू अरबियन सी में कहीं ना कहीं इसको कंप्लीट किया है। UPSC में बहुत कम चांस होते हैं, लेकिन दूसरे एग्जामिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे अगर आप DEFENCE में अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर। और इस मिशन को लेड किया गया mission commander lieutenant cadre Aanchal Sharma के द्वारा और पायलट थी lieutenant Shivangi, lieutenant Apoorva Geete, tactical and senior officer रही लेफ्टिनेंट पूजा पांडे और लेफ्टिनेंट सब लेफ्टिनेंट पूजा शेखावत। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप ध्यान रखिए, ठीक है। कई बार कुछ एग्जामिनेशन में इस तरह की चीज़ें पूछी जाती है, खासकर DEFENCE के एग्जामिनेशन में हो सकता है इस तरह का कोई क्वेश्चन हो। इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी ताइवान को लेकर जो है यूएस और चाइना में जो घमासान मचा हुआ, उस सिनेरियो में भारत क्या सोचता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो पहली बात, भारत ने अभी तक ये साइलेंस मेंटेन किया कि हम इस इश्यू पर साइलेंट हैं, हम इसके बारे में कोई ओपिनियन रखते ही नहीं है फिलहाल के लिए, क्योंकि इंडिया नहीं चाहता किसी कंट्रोवर्सी में फंसना, राइट। आ, ये सेंसिटिव इश्यू होता है। जब भारत में बॉर्डर पर टॉक्स होगी इंडिया और चाइना को लेकर, तो भारत इस तरह की कंट्रोवर्सी में शामिल नहीं होना चाहता। इसके अलावा आसियान की जो association of South East Asian nation के साथ जो डिस्कशन हुआ, एक मिनिस्टर लेवल की मीटिंग हुई, उसमें भारत ने इस इश्यू को कहीं ना कहीं मेंशन ही नहीं किया। और इंडिया 2010 से बड़े इंटरेस्टिंग है, वन चाइना पॉलिसी को कभी भी मेंशन नहीं करता, ऐसा क्यों करता है उसके बारे में बताया गया। आसियान इंडिया समिट हुई। इसके अलावा US secretary of state Antony Blinken, foreign minister of Australia, Sri Lanka और वियतनाम, इन्होंने पार्टिसिपेशन किया अलग अलग इश्यूज़ को लेकर, जिनमें इंडो पैसिफिक है, United Nation convention law of sea है, connectivity, COVID nineteen, terrorism, cyber security, Ukraine और म्यांमार, इन एरियाज़ को लेकर डिस्कशन किया गया। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारत वन चाइना पॉलिसी को फॉलो क्यों नहीं करता, ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आपको समझना चाहिए। 1949 से ही इंडिया वन चाइना पॉलिसी को ऑफिशियली समर्थन करता है। 2008 के बाद चाइना ने क्या करना शुरू किया कि ये बोला, बताया कि भाई अरुणाचल प्रदेश हमारा हिस्सा और बहुत सारे अरुणाचल इस टेरिटरी को जो क्या किया उन्होंने मैंडेरियन नेम्स देना शुरू कर दिया। इसके बाद एक स्टेपल वीज़ा एक लगाना शुरू किया कि जम्मू एंड कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश का कोई रेजिडेंट है, अगर वो चाइना के अंदर जाएगा तो उसको स्टेपल वीज़ा जो है वो उसके लिए लागू होगा। 2010 के बाद भारत के prime minister doctor Manmohan Singh साहब थे, उन्होंने कहा कि भाई अगर हम पहली बात हम ऑफिशियली वन चाइना प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं, लेकिन बार बार क्यों बताएं, बार बार क्यों कहें कि हम one China one China policy को फॉलो करते हैं, जब आप भारत के सेंसिटिवनेस को ऑब्जर्व नहीं करते तो हम भी इस चीज़ को इंडिकेट नहीं करते। और 2014 में आ, हमारी फॉरेन मिनिस्टर सुषमा स्वराज मैडम, उन्होंने भी इस चीज़ को कंफर्म किया था कि ये एक इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा आसियान के फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग में बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, इन्होंने भी अपना अपना कमिटमेंट किया कि हम वन चाइना पॉलिसी को फॉलो करते हैं। पाकिस्तान की तरफ से एक इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आती है, क्योंकि चाइना का एक अलाइज नहीं कहूँगा, चाइना का एक पपेट वर्ड यूज़ करूँगा। रीज़न क्या है, इतना ज़्यादा लोन है, चाहे पाकिस्तान इज़ नेक्स्ट श्रीलंका, मतलब अगला श्रीलंका ही होने वाला है, इकोनॉमिकली बहुत ख़राब सिचुएशन है। पाकिस्तान डीपली कंसर्न है ताइवान में जो हो रहा है, इससे रीजनल पीस एंड स्टेबिलिटी खतरे में, इस तरह की स्टेटमेंट है। और ये कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट देना भी अपने आप में थोड़ा अजीब सा लगता है, बट इन्होंने ये स्टेटमेंट दी है इसके बारे में। इस, इसके बाद अगर हम बात करते हैं, दो, दो आपको इशू देखने को मिलेंगे। भारत के अगले chief justice of India U U Lalit होंगे और फोर्टी नाइन्थ नंबर के ये चीफ जस्टिस होंगे। हालांकि इनका टर्म जो है तीन महीने ही होगा क्योंकि ये रिटायर हो जाएंगे उसके बाद। राज्यसभा ने एक बिल पास किया है और ये बिल पास किया है फैमिली कोर्ट बिल। हालांकि पार्लियामेंट में प्रोटेस्ट हो रहा था अलग अलग इश्यूज़ को लेकर। फैमिली कोर्ट अमेंडमेंट बिल 2022 का मेन मकसद क्या है, बेसिकली बड़ी क्वांटिटी में, बड़े नंबर में लगभग 11 लाख पेंडिंग केसेज है, उनको सॉल्यूशन करने के लिए 715 फैमिली कोर्ट्स है। तो इसमें बताया गया कि हम लोग वन फैमिली कोर्ट अगर एटलीस्ट एस्टेब्लिशमेंट करें, सेटअप करें हर डिस्ट्रिक्ट में, तो बहुत सारे केसेस को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। तो उसको लेकर ये बिल जो है वो पार्लियामेंट ने पास किया। इसके बारे में ब्रीफ में एक इन्फॉर्मेशन। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 17 वर्ल्ड अफेयर में, और पेज नंबर 17 पे अगर आप देखेंगे बहुत इंटरेस्टिंग से एक पॉइंट मैंने अभी नोट किया है। ये डायरेक्टली इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट है। देखो, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो है बिलावल भुट्टो जरदारी, ये अभी जा रहे थे बेसिकली कंबोडिया में, एक आसियान रीजनल फॉर्म की मीटिंग थी, ट्वेंटी नाइन्थ मिनिस्ट्रियल मीटिंग, और उस दौरान ये चटगांव पोर्ट पर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कुछ समय के लिए रुके। वहाँ पर इन्होंने बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर से बातचीत करी। बांग्लादेश की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने एक मीटिंग अभी रिशन में बुलाई थी, और वो मीटिंग के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, ये था D eight organisation for economic cooperation. हालांकि इसमें मोस्टली मुस्लिम मेजोरिटी कंट्रीज़ ही आपको देखने को मिलेगी, जैसे Pakistan, Bangladesh, Indonesia, Egypt, Iran, Nigeria, Malaysia और टर्की। ठीक है, तो ये टोटल 8 कंट्री थी। तो ये ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में है, तो हमारे लिए इस ऑर्गेनाइजेशन में, और याद रखिए जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में रहता है तो उसके बारे में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन हो सकते हैं कि इंडिया मेंबर है कि नहीं है, तो इसको नोट डाउन कर लेना, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। बाकी बांग्लादेश और पाकिस्तान की क्या रिलेशन है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ईरान ने बेसिकली न्यूक्लियर टॉक्स को फिर से रिस्टार्ट किया, यूरोपियन यूनियन मीडिएशन कर रहा है। अगेन मैं आपको बता देता हूँ, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। 2015 में JCPO joint comprehensive plan of action जो है एक एग्रीमेंट हुआ था। Basically 5 permanent member Iran plus Germany के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था। इसके अंदर दो चीज़ें कर रही थी। पहला, ये ईरान अगर न्यूक्लियर प्रोग्राम सिविलियन नेचर के लिए कर रहा है तो उसमें दिक्कत नहीं है, यानी uranium enrichment I think 3.67% तक अगर इंक्रीज कर रहा है तो उसमें दिक्कत नहीं है। सेकंड, इसके बदले में ईरान के ऊपर जो सैंक्शन लगे हुए हैं या एक तरीके से जो प्रतिबंध लगे हुए हैं उनको विड्रॉ किया जाएगा। बाद में जब डोनाल्ड ट्रंप यूएस के प्रेसिडेंट बने, उन्होंने विड्रॉ किया कि हम इस डील में शामिल नहीं हो रहे, तो उसी को लेकर ये डिस्कशन है कि फिर से जो बाइडेन ने प्रॉमिस किया था कि यूएस फिर से इस डील में शामिल होगा, तो उसके बारे में मेंशन है, तो उसी को लेकर ये पूरा का पूरा डिस्कस किया जा रहा है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इन्फ्लेशन ड्राइविंग 8% जीएसटी, यानी जीएसटी के अंदर रेवेन्यू इंक्रीज हुआ। कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल टर्म जो यूज़ की गई है कि जीएसटी कलेक्शन के अंदर इंक्रीमेंट हुआ है। हालांकि हमारा जो एक तरीके से जो करंट अकाउंट डेफिसिट है ये कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रहा है। जो टारगेट था 3.7 यानी 3.7 के आसपास, ये अब 8.5% के आसपास हो सकता है। ये कहीं ना कहीं दिक्कत क्रिएट कर रहा है। इनके अलावा अगर हम बात करते हैं जीएसटी को लेकर ही, तो उसमें बताया गया one point four nine four nine lakh जुलाई में कलेक्शन हुआ, ओवरऑल 1.4 लाख के आसपास पर मंथ जो पिछले पाँच महीनों से कलेक्शन हुआ, इससे ज़्यादा। इसके अलावा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो इन, या फिर अगर हम बात करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स हो, अभी भी इन्फ्लेशन को इंडिकेट करते हैं, हायर इन्फ्लेशन आपको देखने को मिलेगा। और ट्रेड डेफिसिट जो है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ, यानी हमारा इंपोर्ट कवर इंक्रीज हुआ है, इंपोर्ट इंक्रीज हुआ है, इंपोर्ट कवर तो थोड़ा डिफरेंट वर्ड हो जाएगा, इंपोर्ट इंक्रीज हुआ है और एक्सपोर्ट जो है कहीं ना कहीं रिड्यूस हुआ, इस तरह का एस्टिमेशन है। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम बात कर रहे करते हैं जीएसटी के बारे में, आप सबको पता है जीएसटी एक इम्पोर्टेंट इनडायरेक्ट टैक्स का एक कंपोनेंट आप बोल सकते हैं कि इनडायरेक्ट टैक्सेस को मिलाकर जीएसटी बनाया गया था। दूसरा होता है डायरेक्ट टैक्स। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि जो डायरेक्ट टैक्स होते हैं उनमें कौन-कौन से मेजर डायरेक्ट टैक्सेस आते हैं और सबसे ज़्यादा वेटेज अगर हम बात करते हैं डायरेक्ट टैक्स के अंदर तो वो किसका है, ये आपके लिए एक सवाल है। तो फिलहाल the Hindu news and editorial analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।